हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel A to Z biology classes पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में देखेंगे class twelfth biology NCERT chapter one के जितने भी वस्तुनिष्ठ प्रश्न हैं वो हम आप लोगों को आज की इस वीडियो में पूरा का पूरा कवर कराने वाले हैं। तो चलिए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है कि बिना निषेचन के ही यदि भ्रूण विकसित हो जाता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनिषेक जनन यानी कि पार्थिनोजेनेसिस कहते हैं। तो कभी कभी देखिए बिना निषेचन के ही भ्रूण विकसित हो जाता है, यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? अनिषेक जनन यानी कि पार्थिनोजेनेसिस। अगला क्वेश्चन है कि बीजांड काय कोशिका से यदि भ्रूण कोश का विकास हो जाता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर है अपबीजाणुता। यदि कभी भी बीजांड का यानी कि न्यूसेलस की कोशिका से यदि भ्रूण कोश का निर्माण हो जाता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अपबीजाणुता। अगला क्वेश्चन है कि परागकण की जो बाएँ भित्ति होती है वो किसकी बनी होती है? तो जो परागकण है, परागकण यानी कि पोलन ग्रेन की जो आउटर लेयर होती है यानी कि आउटर जो वॉल होती है ये किसकी बनी होती है? स्पोरोपोलेनिन की बनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवृत बीजियों में जो भ्रूण पोष यानी कि एंडोस्पर्म होता है वह कैसा होता है? तो आपको याद रखना है कि हमेशा त्रिगुणित होता है यानी कि ट्रिप्लॉइड होता है। तो आवृत बीजियों में यदि पूछे भ्रूण पोष कैसा होता है तो त्रिगुणित होता है। यदि वहीं इसकी इसकी जगह यदि आपसे अनावृत बीजी यानी कि जिम्नोस्पर्म में यदि पूछा जाए कि भ्रूण पोष कैसा होता है तो उसमें आपको याद रखना है कि द्विगुणित होता है। अगला क्वेश्चन है कि जब पराग नलिका बीजांड द्वार से होकर के प्रवेश करती है तो यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? इसका राइट आंसर है पोरोगैमी कहलाती है। अगला क्वेश्चन है कि नारियल किस प्रकार का फल है? तो नारियल कैसा फल है? एक प्रकार का अस्ठिल फल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो युग्मनज यानी कि जाइगोट होता है तो यदि जाइगोट या युग्मनज द्वारा निर्मित किसी कायिक कोशिका से यदि नया भ्रूण बनता है तो उसे हम क्या कहते हैं? तो इसे हम अपस्थानिक भ्रूणता कहते हैं। ये आपको याद रखना है कि यदि युग्मनज द्वारा निर्मित किसी कायिक कोशिका से यानी वेजिटेटिव कोशिका से यदि भ्रूण बनता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अपस्थानिक भ्रूणता कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जब पराग नलिका जो है अध्यावरण से होकर के बीजांड के अंदर प्रवेश करती है तो इस क्रिया को क्या कहते हैं? देखिए, जब पराग नलिका अध्यावरण से होकर के प्रवेश करती है तो इसे हम क्या कहते हैं? मीसोगेमी कहते हैं। लेकिन जब पराग नलिका बीजांड द्वार से होकर के बीजांड में प्रवेश करती है तो इसे हम क्या कहते हैं? पोरोगेमी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बिना निषेचन के ही अंडाशय का फल में विकसित हो जाना क्या कहलाता है? तो देखिए, यदि बिना निषेचन के ही यदि अंडाशय किसमें विकसित हो जाता है फल में, तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अनिषेक फलन कहते हैं यानी कि पार्थिनोकार्पी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक सामान्य जो भ्रूण कोश होता है यानी कि जो एम्ब्रियोसैक होता है उसमें पाए जाने वाले केंद्रकों की संख्या कितनी होती है? तो यदि एक सामान्य भ्रूण कोश की बात करते हैं तो इसमें केंद्रकों की संख्या कितनी होती है? आठ होती है। और यदि आपसे कोशिकाओं की संख्या पूछे तो कोशिकाओं की संख्या कितनी होती है? सात होती है।
अगला क्वेश्चन है कि एक आवृतबीजी पादप में कार्यशील गुरु बीजाणु यानी कि एक्टिव गुरु बीजाणु की क्या विकसित होता है? मतलब आपको यह बताना है कि एक आवृतबीजी पादप में कार्यशील गुरु बीजाणु से क्या विकसित होता है। तो देखिए जो एक्टिव यानी कि क्रियाशील गुरु बीजाणु होते हैं, इनसे भ्रूण कोश का निर्माण होता है, यानी कि एम्ब्रियो सैक का निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन है कि नर युग्मकोद्भिद की प्रथम कोशिका होती है। तो जो मेल गैमेटोफाइट्स होता है उसकी प्रथम कोशिका कौन सी होती है? तो लघु बीजाणु यानी कि पराग कण ही क्या होते हैं, किसी भी नर युग्मकोद्भिद की प्रथम कोशिका माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अंडप जो होता है यह पुष्प का कौन सा जननांग है? तो आपको याद रखना है कि अंडप या कि जो पिस्टिल होती है ये पुरुष का, ये बेसिकली पुष्प का क्या है, मादा जननांग होता है। तो पुष्प का मादा जननांग कौन सा है? अंडप यानी कि कार्पल या पिस्टिल। अब इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि पक्षियों द्वारा यदि कोई परागण होता है तो उसे हम क्या कहते हैं? तो पक्षियों द्वारा होने वाला परागण क्या कहलाता है? आर्निथोफिली कहलाता है। अगला क्वेश्चन है कि पराग कोश का वर्तिकाग्र से पहले ही यदि परिपक्व हो जाती है तो पराग कोश का वर्तिकाग्र से पहले ही परिपक्व हो जाना क्या कहलाता है? तो आपको याद रखना है कि पुपूर्वता कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पराग कण की जो बाएँ भित्ति होती है क्या कहलाती है? तो पराग कण की बाएँ भित्ति बाएँ चोल यानी कि एक्साइन कहलाती है। अगला क्वेश्चन है कि एक बीज से एक से अधिक भ्रूण बनने की क्रिया क्या कहलाती है? तो यदि एक ही बीज से कई सारे भ्रूण बन जाते हैं तो यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? बहुभ्रूणता यानी कि पॉलीएम्ब्रियानी कहलाती है। अगला क्वेश्चन है पराग कण के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो देखिए जो पराग कण यानी कि पॉलन ग्रेन होते हैं इनकी स्टडी क्या कहलाती है? पेलिनोलॉजी कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पराग कणों का जो अंतःचोल होता है यह किसका बना होता है? तो पराग कणों का जो अंतःचोल होता है यह सेल्यूलोज व पेक्टिन का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उस हार्मोन्स का नाम बताना है जो कि अंडाशय को फल में विकसित करने हेतु उत्प्रेरित करता है। मतलब ऐसा कौन सा हार्मोन्स है जो कि अंडाशय को फल में बदलने के लिए प्रेरित करता है या उत्प्रेरित करता है? तो इसका राइट आंसर है ऑक्सिन तथा साइटोकाइनिन। ऑक्सिन तथा साइटोकाइनिन ऐसे हार्मोन्स है जो कि फल को, फल विकसित होने हेतु अंडाशय को प्रेरित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व का सबसे बड़ा पुष्प आपको बताना है। कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो विश्व का सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? रेफलेसिया। या वहीं यदि आपसे सबसे छोटा पुष्प पूछे तो आपको बताना है बुल्फिया। अगला क्वेश्चन है, देखिए बीजांड का वही स्थान जहाँ बीजांड वृंत से जुड़ा होता है उसे क्या कहते हैं? मतलब बीजांड का वही स्थान जहाँ पर बीजांड जो है वृंत से जुड़ा होता है उस स्थान को क्या कहते हैं? तो उसका नाम है हाइलम यानी कि नाभिका। जहाँ पर बीजांड जो है बीजांड वृंत से जुड़ा होता है उसे हम क्या कहते हैं? हाइलम कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि साल्विया में होने वाला कीट परागण कहलाता है। देखिए सबसे पहली बात तो यहाँ पे दो क्वेश्चन आपके लिए बन सकते हैं। पहली चीज क्या है कि साल्विया में किस प्रकार का परागण होता है, तो आपको याद रखना है कि कीट परागण होता है। वहीं यदि ये आपसे पूछा जाए कि साल्विया में होने वाला जो कीट परागण है क्या कहलाता है, तो आपको याद रखना है एंटोमोफिली। मतलब कीटों द्वारा यदि कोई परागण होता है तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं एंटोमोफिली।
अगला क्वेश्चन है कि सबसे लंबी वर्तिका व वर्तिकाग्र वाले पौधे का नाम लिखना है। मतलब ऐसे किसी पौधे का नाम बताना जिसकी वर्तिका या वर्तिकाग्र मतलब स्टिग्मा और स्टाइल सबसे लंबे होते हैं, यानी कि सबसे बड़े होते हैं, तो उसका राइट आंसर क्या है? मक्का। मक्का का पौधा आप देखे होंगे उसकी वर्तिका व वर्तिकाग्र काफी लंबे होते हैं, जिसको कि जियामेज कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सेब जो है यानी एप्पल जो है किस प्रकार के फल का उदाहरण है? तो आपको याद रखना है कि कूट फल का यानी कि असत्य फल का उदाहरण होता है। अगला क्वेश्चन है जो सूर्यमुखी होती है यानी कि सनफ्लावर है, इसमें किस प्रकार के पुंकेसर पाए जाते हैं? तो आपको याद रखना है कि जो सूर्यमुखी का फ्लावर होता है इसमें सिनजिनेसियस प्रकार के पुंकेसर पाए जाते हैं, यानी कि जो पुंकेसर आपस में जुड़े होते हैं एक दूसरे से। अगला क्वेश्चन है कि बेलिसनेरिया में किस प्रकार का परागण होता है? तो बेलिसनेरिया जो, जो कि बेसिकली एक प्लांट होता है, इसमें जल परागण होता है। कैसा परागण होता है? जल परागण होता है। अगला क्वेश्चन है कि द्विनिषेचन की खोज किसने की? तो द्विनिषेचन की खोज किसने की थी? नवास्चिन ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चतुर्दीर्घी पुंकेसर पाए जाते हैं, तो आपको याद रखना है केवल और केवल जो सरसों कुल यानी कि मस्टर्ड फैमिली होती है उसमें चतुर्दीर्घी पुंकेसर पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मक्के के जो बीज पत्र होते हैं उसको क्या कहते हैं? तो मक्के के बीज पत्र को क्या कहते हैं? स्कूटेलम कहते हैं। क्या कहते हैं? स्कूटेलम कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निषेचन के बाद अंडाशय बदल जाता है। निषेचन के बाद आपको याद रखना है कि अंडाशय किसमें बदल जाता है? हमेशा फल में यानी कि फ्रूट्स में बदल जाता है। अगला क्वेश्चन है कि अलैंगिक जनन में जनकों की संख्या कितनी होती है? तो आपको याद रखना है कि अलैंगिक जनन में केवल और केवल एक ही जनक भाग लेता है, तो यानी कि राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे एक। अगला क्वेश्चन है कि अनिषेचित अंड से बीज का विकास कहलाता है, मतलब बिना निषेचित अंड से ही यदि बीज का विकास हो जाता है, निर्माण हो जाता है, तो इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? एपोगैमी कहते हैं। क्या कहते हैं? एपोगैमी। अगला क्वेश्चन है कि पौधे में निषेचन की खोज किसने की थी? तो निषेचन की खोज किसने की थी? स्ट्रासबर्गर ने की थी। अगला क्वेश्चन है कि निषेचन के बाद जो बीजांड होता है वह किसमें परिवर्तित हो जाता है? तो निषेचन के बाद आपको याद रखना है कि बीजांड किसमें परिवर्तित हो जाता है? बीज में परिवर्तित हो जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों चैप्टर वन के जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट कीजिएगा, साथ ही साथ दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा, और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।